नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने ही YouTube channel study job support में। आज दोस्तों आपके लिए कुछ हट करके खबर लाए हैं, कुछ पढ़ाई लिखाई की आज बात कर लेते हैं, कुछ डिग्री की बात कर लेते हैं। अगर दोस्तों आप चित्रकला में इंटरेस्टिंग हैं तो आप इसके लिए अगर सोच रहे होंगे कि इसका डिग्री कहाँ से मिलेगा या कैसे होगा, अगर आप दोस्तों अच्छे तरीके से सब कुछ बनाना जानते हैं, सब कुछ करना जानते हैं, क्योंकि होता है क्या ना कि कहीं कहीं बहुत सा ऐसा फॉर्म आता है जिसमें लोगों को तो पता है वो चित्र बहुत अच्छे तरीके से बना लेते हैं, लेकिन भाई साहब उनके पास डिग्री नहीं रहती है, इस वजह से वो जो हैं से मार खा जाते हैं, वो फॉर्म को फिलअप नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं या आपके कोई भाई बहन कोई भी रिश्तेदार हैं जो कि इंटरेस्टेड हैं तो और वो करना चाहते हैं, अगर आप इस चित्रकला का डिग्री लेना चाहते हैं या करना चाहते हैं तो आपको पता है कि अपने बिहार का सबसे फेमस मधुबनी चित्रकला है, उसके अंतर्गत नया सेशन स्टार्ट होने वाली है, तो उसी के रिगार्डिंग दोस्तों फॉर्म निकाला गया है और इसमें कुछ सीट भी रखा गया है, कितना का सीट है और कितने महीने का कोर्स होगा, कितना पैसा लगेगा, इन सब दोस्तों सारी बातों पे चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल दबा करके ऑन कर लीजिएगा। यहाँ बिहार से रिलेटेड हर एक छोटी से बड़ी भर्ती की जानकारी आपको सटीक दी जाती है। ये देखिए दोस्तों आपके सामने जो है से पीडीएफ खोल करके रख लिए हैं। यहाँ पे देखिए बताया गया है, विज्ञापन यहाँ पे निकाला गया है और यहाँ पे बताया गया है कि कोर्स का जो नाम जो है सो सर्टिफिकेट का कोर्स है। अगर इनकी समय अवधि की बात करते हैं तो छः महीना का रखा गया है। और कहाँ से सर्टिफिकेट आपको मिलेगा, मतलब इसका जो संबंध जो है से लिंक कहाँ से है, तो यहाँ पे देखिए बताया गया है कि आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय पटना से इनका लिंक है। टोटल सीट यहाँ पे देखा जाए तो तीस को रखा गया है, जिसमें जनरल के लिए सात सीट है, महिला जनरल है उनके लिए चार सीट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए तीन गो है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के महिलाओं के लिए एक है, पिछड़ा वर्ग की महिला के लिए एक है, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए दो है। उसी तरीके से दोस्तों आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग की महिला के लिए एक सीट यहाँ पे रखा गया है। वहीं इनका शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे मैट्रिक उत्तीर्ण होना चाहिए तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बस सिंपल सा डिटेल दिया गया है, कब मैट्रिक किए हैं, कब इंटर किए हैं, और यहाँ पे सिग्नेचर करके इस फॉर्म को फिलअप कर देना है। वहीं दोस्तों अगर इनकी सिलेक्शन प्रक्रिया की अगर बात करते हैं तो कुल टोटल आपको सौ नंबर का एग्जाम देना पड़ेगा, यानी कि सौ क्वेश्चन जो है उसका एग्जाम देना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दिया गया है कि मिथिला चित्रकला की प्रारंभिक एवं समसामयिक जानकारी यानी कि करेंट अफेयर जो है उससे आपको बीस प्रश्न पूछे जाएंगे और वो जो है से आपका चालीस मार्क्स का होने वाला है। वहीं दोस्तों जो साठ अंक का जो होगा से वो व्यवहारिक परीक्षा यानी कि पूछा जाएगा, लिखित परीक्षा, व्यवहारिक परीक्षा, कुछ इंटरव्यू वगैरह भी लिया जाएगा और इसमें दोस्तों साठ नंबर में होगा और फाइनल जिनका मेरिट बनेगा उन्हीं का यहाँ पे एडमिशन होगी। वहीं दोस्तों अगर फीस की बात करते हैं तो S C S T P W dash I E W S के छात्र छात्राओं के लिए प्रवेश परीक्षा शुल्क पाँच सौ रुपया रखा गया है, जबकि अन्य छात्राओं के लिए वहाँ जो प्रवेश परीक्षा है से पंद्रह सौ रुपया रखा गया है। यानी कि समझ रहे हैं general O B C B C वाले को जो है जो भी है पंद्रह सौ रुपया आपको पैड करना है।
और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों, अगर आप वहाँ पे आपका एडमिशन हो जाता है तो आपको रहने का, खाने का और वहाँ का जो भी खर्चा होता है उसके लिए आपको जो है से एक हज़ार रुपया हर एक महीना आपको दिया जाएगा। यहाँ देखिए ग्यारह नंबर में दिया है कि आवेदक द्वारा आवेदन जो है से दिनांक आठ सात दो हज़ार बाईस से लेकर के तीस सात दो हज़ार बाईस तक शाम पाँच बजे तक मिथिला चित्रकला सरोठा मधुबनी पिन कोड यहाँ पे दिया गया है। या तो आप डाक के द्वारा भेज सकते हैं या आप हाथों हाथ जा कर के वहाँ पे जमा कर सकते हैं। अगर इसके बाद अगर जमा करते हैं तो कोई संभावना नहीं है कि आपके विचार किया जाएगा आपके आवेदन पे। वहीं देखिए यहाँ पे दिया है कि प्रवेश परीक्षा की तिथि यानी कि जो एग्जाम होगा संभावित डेट दिया है इक्कीस आठ दो हज़ार बाईस दिया है। अपूर्ण आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। चौदह नंबर में बताया है कि परिणाम की घोषणा किया जाएगा पाँच नौ दो हज़ार बाईस, ये जो भी है संभाविता है। और नामांकन की तिथि बारह नौ दो हज़ार बाईस से लेकर के चौबीस नौ दो हज़ार बाईस तक का रहेगा, जो कि संभाविता दिया गया है। और जो सत्र की जो शुरुआत होगी वो तीन दस दो हज़ार बाईस का है। ये दोस्तों संभाविता डेट दिया गया है, ये डेट आगे पीछे हो सकती है, इसमें कोई कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। तो दोस्तों अगर आप इच्छुक हैं तो आप इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप कीजिएगा, क्योंकि रहने खाने का भी कोई टेंशन है नहीं, महीने का एक हज़ार रुपया ऊपर से मिल ही जाएगा आपको वहाँ का खर्चा के लिए। तो आप फिलअप तो आप फिलअप ज़रूर कीजिएगा अगर इच्छुक होंगे। तो चलिए दोस्तों, फिर भी कोई अगर कन्फ्यूजन रहती है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं बताने की कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।